सारी रात हम मरमर के जी लिये एक पल तो अब हमें जीने दो जीने दो यही कुछ हाल है 36 गण में CGPSC तदा CG व्यापम की प्रप्रेशन करने वाले एस्प्रेंट्स का इनका जीवन अंधिकार में है 36 गण में आरक्षण का मुद्दा हसा हुआ है आरक्षण के मुद्दे के कारण 36 गण में वर्ष 2018 से किसी भी गवर्मेंट जोब का प्रॉपर नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है अगर जोब का नोटिफिकेशन आ रहा है तो इकजाम नहीं हो रहा है और इकजाम हो रहा है तो रिजल्ट नहीं आ रहा है 36 गड़ सरकार के द्वार एक दिसंबर और दो दिसंबर 2022 को 36 गड़ विधान सभा के विशेश शत्र के द्वारान आरक्षण का एक बिल पास किया गया जिसके तहत 76 प्रतिश्यत आरक्षण का प्रावधान लाया गया है हाला कि इस बिल पर राज जेपाल का हस्ताक्षण नहीं हुआ है और ये बिल पास नहीं हो पाया है और इसके कारण 36 गड़ में जो एस्प्रेंट्स है जो प्रप्रेशिन कर रहे हैं इनका जीवन अंदकार में आ गया है साथी साथ 36 गड़ सरकार के द्वारा सुप्रिम कोट में अंठावर प्रतिश्य आरक्षण को लागू किये जाने का अनुरोध किया गया है हाला कि इनकी याचिका की सुलवाई 22 मार्च 2023 को होनी थी जो टाल दी गई है अब ये होगा 2 माई 2023 को लेकिन सोचिये कि ये जो डेट आगे बढ़ रहा है क्या इससे जो एस्परेंट्स प्रेपरेशन कर रहे हैं उनके जीवर में जो अंदकार आया है क्या उसे रोश्नी आएगी बिल्कुल नहीं यहाँ पर 36 गण सरकार को चाहिए कि वो जल से जल 50 प्रतिशत के ही आरक्षण को लागू कर दे और 50 प्रतिशत आरक्षण के तहत 36 गण में गवर्मेंट जॉब के नोटिफिकेशन को जारी करें और जो एक्जाम हो चुका है उसका रिजल्ट इनकाले और जो एक्जाम नही गती से चल रहा है उसका भी ले देके प्रिलिम्स हुआ है में सेलेक्शन लिष्ट बाकी है उसके बाद होगा मेंस यहाँ पर ACF का एक्जाम आया था ACF का दूर दूर तक कोई पता नहीं है क्योंकि उसका रिजल्ट आ चुका है लेकिन कब उसका इंटर्व्यू होगा कब स इस सभी के सभी examination होंगे और या उसका result आएगा सिर्फ जब reservation confirm हो पाएगा कि कितना प्रतिशत reservation होने वाला है कि 50% की 58% की 76% देखिए 58% शेतर प्रतिशत तो कभी नहीं हो सकता क्योंकि ये दोनों ही और सेम्यधानिक है होगा ले देके तो 50% का ही reservation 36 गड़ राच्जी में आ तब आरक्षण की कुल सीमा थी 50% जिसमें SC को 16% का आरक्षण, ST को 20% का आरक्षण, OBC को 14% का आरक्षण था वर्ष 2012 में भाज़पा सरकार के द्वार आरक्षण की सीमा को 50% से बढ़ा कर 58% कर दिया गया जो कुछ इस प्रकार से था SC को 12% का आरक्षण, ST को 32% का आरक्षण और OBC को 14% का आरक्षण, ECD खिराब 36 गड़ हाई कोट में याची का दायर की गई और फाइनली, 19 सितंबर 2022 को 36 गड़ हाई कोट के द्वार अपना फैसला सुनाते हुए, हाई कोट ने कहा कि 36 गड़ में 58% का जो आरक्षण दिया जा रहा है, ये सनवैधानिक तरीके से इन्वैलिड है और इसे खारिज कर दिया गया तो इस प्रकार से 36 गड़ में आरक्षण खताम हो गया, और वर्ष 2000 में जो आरक्षण था 50 प्रतिशत का वो बाइडिफोर लागू हो गया, लेकिन 36 गड़ सरकार के द्वारा 1 दिसंबर ताथा 2 दिसंबर 2022 को 36 गड़ विधान सभा के 20 शत्र के द्वारा आरक्षण की सीमा के लिए एक नया बिल पास किया गया, 46 प्रतिशत का आरक्षण का बिल, हाला कि इसमें राजित पाल का हस्ताक्षण नहीं हुआ फाइनली, 36 गड़ सरकार के द्वारा सुप्रीम कोर्ट में 58 प्रतिशत का जो हाई कोर्ट में अरक्षण को खारिच किया गया था, उसी के लिए याचिका दैर की गई कि भई, 36 गड़ में फिर से 58 प्रतिशत का अरक्षण लागू किया जाए लेकिन सुप्रीम कोर्ट को सुनवाई करनी थी, 22 मार्च 2023 को, उन्होंने डेट को आगे बढ़ा दिया है, अब सुनवाई हो की, 2 माई 2023 को लेकिन सोचिए, यह जो डेट आगे बढ़ रहा है, इस सिब जो एस्प्रेंट से उनका भविश्य अंधकार की ओर बढ़ रहा है, उनमें negativity आ रही है, उनके द्वारा धिर रात preparation किया जा रहा है अब preparation तो किया जा रहा है, लेकिन 36 गर सरकार के द्वारा किसी भी जोब के लिए notification नहीं निकाला जा रहा है, एक्जाम नहीं हो रहा है, और एक्जाम हो रहा है, तो result नहीं आ रहा है मैं 36 गर सरकार से अनुरोद करना चाहूँबा कि आप फिर से 36 गर में सर्विधानिक तरीके से 50 प्रतिशत की आरक्षण को ही लागूप कर दीजे, प्रॉपर जोब कर नोटिफिकेशन जारी कीजे, एक्जाम लीजे और एक्जाम का result समय पर जारी कीजे, इसे automatically जो लागू करने के लिए शांती पुर्वक तरीके से अंदोलन करना चाहिए, इसका उदेश होगा कि 36 गर सरकार 36 गर में 50 प्रतिशत का आरक्षण लागू कर दे, मुझे ये पता है कि हमारे कका भुपेश भगेल जी हमारी बात को सुनेंगे और 36 गर में वो 50 प्रतिशत के आर में है, जय हिंद, जय भारत